दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों आज की वीडियो में मैं सीमेंट के बारे में बताऊंगा कि सीमेंट को आप अपने साइट पे या अपने घर पे बिल्कुल आसानी से कैसे चेक कर सकते हैं कि जो सीमेंट है आपका नकली है या असली है, या फिर आपको अपने घर में ये इस्तेमाल करने के लायक है या नहीं है, इसका expiry date क्या है, ये कितने दिनों में एक्सपायर हो जाएगा। वैसे तो बोला जाता है कि सीमेंट जब आप लेते हैं तो उसका लैब टेस्ट किया जाता है, बड़े-बड़े साइटों पे उसका क्यूब टेस्ट किया जाता है, बहुत तरीके से चेक किया जाता है। लेकिन यहाँ मैं आपको कुछ सिंपल पाँच से छः ट्रिक बताऊंगा, उसके हिसाब से आप अपने साइट पे खुद आप मकान मालिक हैं या फिर आप ठेकेदार हैं, मिस्त्री हैं, या फिर एक आप फ्रेशर civil engineer हैं, तो आप खुद चेक कर सकते हैं कि आपका सीमेंट ओरिजिनल है या नहीं, या इसमें इसका जो है ये expiry date क्या है, इसका manufacturing date क्या है बनावट का, और इस सीमेंट को हम कितना से कितना दिन पहले हमें इस्तेमाल करना है। तो देखिए यहाँ मैं आपको अलग-अलग तरह का बहुत सारा सीमेंट दिखा रहा हूँ, बिरला सम्राट का, अल्ट्राटेक का, माइसेम का, यहाँ जेके लक्ष्मी, जेके सुपर आप देख रहे हैं। यहाँ जितने भी सीमेंट है हमने सारे सीमेंट पे टेस्टेड किया है। ये सब सीमेंट अपने घर में अलग-अलग काम में यूज करने के लायक है, कोई ढलाई के लायक है, कोई प्लास्टर के लायक है, कोई जो है अपने घर में अलग-अलग तरह के टाइल में हमने यूज किया है। तो यहाँ आप देख रहे हैं जो मैं ये जेके सुपर सीमेंट दिखा रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको बोरी पे आईएसआई मार्क देखना है, सीमेंट का ब्रांड देखना है, साथ में हर सीमेंट के बैग पे पीपीसी यानी पोर्टलैंड पोजोलाना सीमेंट जैसा आप देख रहे हैं लिखा होता है, तो वो चीज़ आपको मेंशन रहता है। फिर एक चीज़ और देखिए, यहाँ सीमेंट के बोरी पे साफ-साफ लिखा रहता है उसका रेट। फिर उसके बाद एक चीज़ और आप ध्यान दीजिएगा तो उसमें ये भी लिखा रहता है कि उस सीमेंट में कितना फ्लाई ऐश मिलाया गया है। सीमेंट में फ्लाई ऐश मिलाया जाता है पीपीसी सीमेंट में। तो और दूसरा यहाँ सबसे नीचे आप देखिएगा कि साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपको जो ये सीमेंट है वो तीन महीना से पुराना अगर हो जाए तो फिर आपको इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो पहले आपको उसको टेस्ट करा लेना है कि वो सीमेंट आपके यूज के लायक है या नहीं है, तब आपको इस्तेमाल करना है। तो देखिए इसका पहचान कैसे करेंगे कि सीमेंट हमारा कितना पुराना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख रहे हैं डब्लू पैंतीस लिखा हुआ है, यानी कि वीक पैंतीस हो गया है। एम जीरो आठ यानी कि महीना जीरो आठ यानी अगस्त का हो गया। वाई दो बाईस लिखा हुआ है यानी कि ईयर दो हज़ार बाईस हो गया। उसके बाद यहाँ आपको एफ ए यानी कि फ्लाई एस परसेंटेज, उसमें पैंतीस परसेंट फ्लाई एस मिलाया गया है। फिर वो उसका जो रजिस्ट्रेशन नंबर है। यहाँ पे जो डब्लू पैंतीस हुआ दोस्तों, ये पैंतीस आपका हो गया कि आप ऐसे समझिए कि एक, एक महीना में चार सप्ताह होता है, तो पैंतीसवां सप्ताह हमारा लगभग अगस्त के महीने में आता है। तो अगस्त महीने का सबसे लास्ट वाला सप्ताह बीस तारीख के बाद का वो इसका डेट हो गया। मंथ जीरो आठ हो गया यानी कि अगस्त का महीना हो गया। ईयर 2022 जो 22 चल रहा है वो हो गया। तो इस तरीके से हम सीमेंट का कोई भी कंपनी का सीमेंट हो उसका चेक कर सकते हैं कि वो cement kab ka bana hai. अब जैसे ये पुराना बैग था डब्लू जीरो टू लिखा हुआ है, देखिए दूसरा सप्ताह है जनवरी का, महीना जीरो वन यानी कि जनवरी का महीना और ईयर दो हज़ार बाईस।
फिर फ्लाई एस परसेंटेज है। वैसे ही यहाँ माइसम जो सीमेंट है, माइसम सीमेंट पे भी आप देख सकते हैं कि इसका जो भी है सब कुछ यहाँ आईएसआई मार्क रहता है, उसका जो सीएमएल नंबर होता है वो रहता है। यहाँ पे पोर्टलैंड पोइलोना सीमेंट जो है, पीपीसी सीमेंट आपको चाहिए वो मेंशन रहता है, तो सारे बैग पे रहता है। इसका एमआरपी आप देख सकते हैं, एमआरपी लिखा हुआ है, फ्लाई एस लिखा हुआ है, बत्तीस से तीन परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिर साफ साफ यहाँ नीचे देखिएगा कि लिखा हुआ है best before three month from packaging, if more than three month test its quality before use. यानी कि आपको तीन महीना से पहले जब डेट, जिस डेट का ये बना हुआ है उससे तीन महीना तक आपको इस्तेमाल करना है। उससे पुराना सीमेंट हो जाए तो आपको इस्तेमाल नहीं करना है, उसको पहले जांच कर लेना है, फिर उसके बाद इस्तेमाल करना है। अब माइसम के सीमेंट पे आप देख सकते हैं वीक पैंतीस, ये भी अगस्त के लास्ट सप्ताह में बना हुआ है। एम जीरो आठ यानी कि आठवां महीना हमारा अगस्त हो गया। तो इस तरीके से हम इसकी किसी भी सीमेंट का ब्रांड है उसका बोरी पे हम चेक कर सकते हैं कि वो cement kab ka bana है। और कोई भी सीमेंट दोस्तों जब बना हो तो उसको तीन महीना जो डेट होता है तीन महीना का होता है, उससे पुरानी सीमेंट आपको इस्तेमाल नहीं करनी है। अगर उससे पुरानी सीमेंट इस्तेमाल कर रहे हैं सीमेंट की मजबूती 20 परसेंट तक कम हो जाती है।
तो फिर उस
अब जैसे एसीसी सीमेंट है, साफ साफ यहाँ लिखा हुआ है कि तीन महीना तक ही आपको इस सीमेंट को इस्तेमाल करना है, उससे पुराना सीमेंट आपको इस्तेमाल नहीं करना है। यहाँ इसके बैग पे भी आप देख सकते हैं जीरो पाँच यानी कि पाँच तारीख, जीरो वन यानी कि पहला हफ्ता, जीरो वन यहाँ पे एक और दे रखा है यानी कि जनवरी महीना और 2022 यहाँ पे दे रखा है। फिर आप देख सकते हैं इसका फ्लाई एस परसेंटेज दे रखा है, फिर रेट दे रखा है फाइव हंड्रेड पाँच सौ रुपये, फिर उसका सी एम एल नंबर दे रखा है। तो जितने भी आप सीमेंट का बैग लेंगे सब पे अलग-अलग तरीके से लिखा होता है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो सीमेंट है वो कितना पुराना बना हुआ है और कितने दिन तक आपको इस्तेमाल करना है। तो ये लगभग दोस्तों एक आसान तरीका होता है अपने घर में सीमेंट को यूज करने से पहले उसको जाँच करने का। जो लैब टेस्ट होता है वो बड़े-बड़े साइटों पे होता है, लेकिन हम छोटे-मोटे मकान बनाते हैं तो वहाँ लैब टेस्ट नहीं कर सकते हैं, हमारे पास इंस्ट्रूमेंट नहीं होता है। तो हम इस तरीके से जांच कर सकते हैं, उसके आईएसआई मार्क देख के, फ्लाई एस परसेंटेज देख के, उसका नाम देखकर, उसका डेट देखकर। और साथ में आपको जब सीमेंट आप लें तो जब आप एक काम करें, वहाँ तक अगर पॉसिबल है तो थोड़ा सा खोल के उसका नीचे का, सीमेंट का नीचे का जो सरफेस होता है वहाँ आप उसमें हाथ डाल के देखें, सीमेंट आपको अगर एकदम मुलायम लग रहा है, सॉफ्ट है और उसमें हल्का सॉफ्ट निकल रहा है, यानी कि उसमें रुखड़ापन ना हो तो वो सीमेंट अच्छा है। फिर आपको उसमें देख लेना है कि वो पत्थर की तरह ना बन रहा हो। अगर वैसा बन रहा है तो दोस्तों उसमें जो है कहीं से मॉइस्चर आ गया है, उसमें हीट ऑफ हाइड्रेशन बनना शुरू हो गया है प्रोसेस, तो इस वजह से सीमेंट जो है वो धीरे धीरे सॉलिड होने लगता है, पत्थर की तरह बनने लगता है। तो ऐसा सीमेंट यूज करने के लायक नहीं होता है, ये हमारे घर को नुकसान पहुँचा सकता है।